नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। rahul gandhi की bharat jodo nyayatra आज मणिपुर के इम्फाल के थौबैल से कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। जी हां, इस यात्रा के तहत rahul gandhi जिस आधार पर 355 लोकसभा सीटों को कवर करने वाले हैं, आगामी छियासठ दिनों में ये यात्रा 14 जनवरी से शुरू होकर करीब 20 मार्च के आसपास समाप्त होगी। इम्फाल से शुरू होने वाली यात्रा मुंबई तक जाएगी और इसमें तमाम उन राज्यों का दौरा करेंगे जहां पर कांग्रेस पार्टी की स्थिति मजबूत नहीं है। इसके अलावा आपको बता दें कि rahul gandhi अपनी गांधी परिवार की परंपरागत सीट जो कि 2014 तक बनी हुई थी, अमेठी भी जाने वाले हैं। 2014 तक rahul gandhi अमेठी से ही सांसद बनते आए थे, लेकिन 2019 में उन्होंने दो सीटों पर चुनाव लड़ा था। पहली सीट थी अमेठी जो कि उत्तर प्रदेश में आती है और दूसरी सीट थी केरला की वायनाड, जहां से rahul gandhi वर्तमान में सांसद बनकर आए हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में rahul gandhi को तत्कालीन कैबिनेट मंत्री स्मृति ईरानी ने बड़े मार्जिन से हराया था। जी हां, और अब भी भारतीय जनता पार्टी उस सीट पर हुंकार भरने की कोशिश करने वाली है। rahul gandhi इन तमाम राज्यों में यात्रा करते हुए सहयोगी दलों के साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी को यहां पर चुनौती देने की कोशिश करने वाले हैं। कांग्रेस पार्टी का लक्ष्य यहां से 200 सीटों पर मजबूती से चुनाव लड़ना है। जिस तरीके से सचिन पायलट हो, जयराम रमेश हो, रणदीप सिंह सुरजेवाला हो, mallikarjun kharge हो, अधीर रंजन चौधरी हो, ये तमाम जो दिग्गज नेता है, इनका दावा है कि 200 सीटों पर हमारा फोकस रहने वाला है और 200 सीटों पर जीत दर्ज करने का मतलब यहां से भारतीय जनता पार्टी की सीधी घेराबंदी की जा सकती है। लेकिन आपको बता दें दर्शकों, rahul gandhi की यात्रा से इतर जहां पर 2019 में लोकसभा में अमेठी से स्मृति ईरानी ने जीत हासिल की थी, इस बार भी वो अपनी हुंकार उसी सीट से यानी कि अमेठी से भरने वाली है। तो ऐसे में गांधी परिवार के चुनौती बन चुकी अमेठी की सीट अब यहां से उनके लिए मुश्किल बनती नजर आ सकती है, क्योंकि rahul gandhi लगातार जो है अपनी bharat jodo yatra के माध्यम से वहां के लोगों से मिलने की कोशिश करेंगे और एक बार फिर मतदान करने की अपील करते नजर आएंगे। ऐसे में क्या स्मृति ईरानी इस बार भी rahul gandhi को टक्कर दे पाएंगी या फिर सीट को जीत ले जाएंगी, या ये कांग्रेस की परंपरागत सीट एक बार फिर से कांग्रेस के खेमे में आ जाएगी, इस पर सबकी नजरें बनी हुई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।